हेलो दोस्तों, हमारे पास क्वेश्चन दिया गया है, दस प्रेक्षणों का औसत 21 है। एक नया ग्यारहवां प्रेक्षण शामिल किए जाने पर नए औसत में एक की कमी आ जाती है, तो ग्यारहवां प्रेक्षण ज्ञात कीजिए। तो इसमें क्या कहा है दोस्तों, दस प्रेक्षणों का औसत, यानी कि दस प्रेक्षणों का औसत कितना है, 21 है। तो इनकी हम गुणा करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, इन प्रेक्षणों का टोटल आ जाएगा। तो टोटल कितना होता है दोस्तों, 210। ठीक है, अब आगे की लाइन में क्या बोल रहा है, ग्यारहवां प्रेक्षण शामिल किया जाता है, तो ग्यारहवां प्रेक्षण शामिल कर लेते हैं दोस्तों। तो इसको हम दोस्तों ऊपर लिखेंगे ताकि प्लस माइनस की वो दिक्कत ना हो। ठीक है, यदि एक प्रेक्षण शामिल कर लिया जाता है तो कितना हो जाता है, ग्यारह हो जाते हैं टोटल। तो ये यहाँ पर लिख लेते हैं ग्यारह गुणा में। तो औसत में कितनी कमी आ जाती है, औसत में कमी आ जाती है एक की। पहले औसत कितना था 21, तो अब कमी आ गई तो क्या हो जाएगा 20। तो इनकी हम गुणा करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, इनका टोटल आ जाएगा। तो टोटल कितना हो जाएगा, ग्यारह दूनी बाईस, यानी कि दो सौ बीस। इसने कहा ग्यारहवां प्रेक्षण ज्ञात कीजिए। ग्यारहवां प्रेक्षण के लिए क्या करेंगे हम, ग्यारह प्रेक्षणों का योग माइनस में दस प्रेक्षणों का योग, इनको हम घटाएंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, ग्यारहवां प्रेक्षण आ जाएगा। दोस्तों ग्यारहवां प्रेक्षण क्या था, दस। यही क्या हमारा answer, option number C is right. इसी तरह की शॉर्ट ट्रिक वीडियो देखने के लिए चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए, ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द प्राप्त हो सके।